Hello, good morning students, myself Samsher PGT maths. बेटा इलेवेंथ क्लास में हमारे पास एक्सरसाइज 5.2 चल रही है और इस एक्सरसाइज में बेटा हम सेकंड क्वेश्चन के सिक्स्थ पार्ट में चल रहे हैं। सेकंड क्वेश्चन का सिक्स्थ पार्ट आपको बताया गया था one by two plus one by four iota minus two by three minus one by four iota. अब बेटा वह एक एक टर्म को बारी बारी मल्टीप्लाई करें, इनको मल्टीप्लाई करेंगे टू तो कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन बाई थ्री, इसको करेंगे तो minus one by eight iota, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू से यहाँ पर कैंसिल कर देंगे वन बाई सिक्स आयोटा, और ये हो जाएगा minus one by sixteen iota square, iota square minus one plus होता है, minus one by three plus one by sixteen, इनमें से माइनस कॉमन ले लेते हैं, आयोटा कॉमन ले लेते हैं, one by eight plus one by six, solve करेंगे तो बेटा एलसीएम आ जाएगा फोर्टी एट, ये हो जाएगा minus sixteen plus three minus LCM आ जाएगा ट्वेंटी फोर, एट से करेंगे तो बेटा थ्री, सिक्स से करेंगे तो बेटा फोर आयोटा। आप सोल्व करेंगे तो यहाँ पर तो हो जाएगा आपके पास minus thirteen upon forty eight minus seven by twenty four iota, और अगर यहाँ प्लस करते हैं तो फिर यहाँ माइनस हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा ये था आपके पास सेकंड क्वेश्चन का sixth part, minus thirteen upon forty eight minus seven upon twenty four iota. अब चलते हैं बेटा हम इसके लास्ट पार्ट में, सेवन्थ पार्ट में। सेवन्थ पार्ट में क्या बोलता है, root five minus seven iota into root five minus seven iota का whole square plus minus two plus seven iota का होल स्क्वायर। अब बेटा जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, देखिएगा, root five minus seven iota as it is, यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो a square plus b square minus two a b fourteen root five iota, फिर प्लस यहाँ पर करेंगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर आपके पास क्या हो जाएगा, a square plus b square minus two a b twenty eight iota. अब आप इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो root five minus seven iota ये हो जाएगा माइनस फोर्टी नाइन, तो माइनस फोर्टी फोर हो जाएगा, प्लस फाइव है माइनस फोर्टी नाइन होगा तो माइनस फोर्टी फोर हो जाएगा आपके पास, ठीक है।
Minus fourteen root five iota plus ये माइनस फोर्टी नाइन, ये प्लस का फोर, माइनस फोर्टी फाइव और माइनस ट्वेंटी एट आइटा। अब बेटा जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो रूट फाइव को अंदर करें, minus forty four root five minus seventy, ये सेवेंटी हो जाएगा आयोटा, ठीक है। इसके बाद यहाँ करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस सात को चार से ट्वेंटी एट और फिर ट्वेंटी एट और टू क्या हो जाएगा बेटा थर्टी आयोटा, और माइनस माइनस क्या हो जाएगी plus ninety eight root five iota square हो जाएगा, ये आयोटा स्क्वायर हो जाएगा आपके पास, क्लियर है। फिर माइनस फोर्टी फाइव और माइनस ट्वेंटी एट आयोटा। अब सुनिए आयोटा स्क्वायर के लिए होती है माइनस वन, तो minus forty four root five real terms इकट्ठी करते हैं, minus ninety eight root five minus forty five, ये तो रियल टर्म्स हो गया आपके पास। फिर इमेजनरी टर्म्स को जब आप इकट्ठा करेंगे तो minus seventy iota minus three hundred eight iota minus twenty eight iota, ये आयोटा की जो टर्म्स है ये इमेजनरी है। अब आप इनको जब सोल्व करेंगे तो नाइन्टी एट रूट फाइव और फोर्टी फोर, तो one forty two minus one forty two root five minus forty five, minus common ले सकते हैं, ऐसा हो जाएगा, क्लियर है। फिर इनमें से माइनस सेवेंटी और माइनस ट्वेंटी एट, तो माइनस का नाइन्टी एट आइटा हो गया, माइनस के नाइन्टी एट तो एट तो सीधा नाइन्टी, नाइन्टी से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा बेटा two hundred ten plus two hundred ten iota, clear हो गया। तो ये था आपके पास 5.2 में सेकंड क्वेश्चन का last part, minus one forty two root five plus forty five plus two hundred ten iota, और ये बेटा आपके पास ए प्लस आइटा बी की फॉर्म बनेगी, क्लियर है, ये था। इसके बाद चलते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर थर्ड में, बिल्कुल सेम ऐसा ही है। इसने क्या कहा है कि डिवाइड करो टू माइनस थ्री आइटा को डिवाइड करो किससे, फाइव माइनस फोर आइटा से। तो आप इसको क्या लिख पाओगे, two minus three iota upon five minus four iota लिख दिया। जब बटे में आइटा होता है तो आप इसको क्या करते हो, rationalise, two minus three iota upon five minus four iota. जब रैशनलाइज करेंगे तो फाइव प्लस फोर आइटा से मल्टीप्लाई और फाइव प्लस फोर आइटा से डिवाइड।
और अब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो डिनोमिनेटर में तो a minus b a plus b, a square minus b square का फॉर्मूला बन गया। यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, टू से करेंगे तो टेन प्लस एट आइटा, टू से हो गया, इससे करेंगे तो minus fifteen iota minus twelve iota square. Clear है। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये प्लस ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व प्लस टेन आपके पास हो जाएगा twenty two minus seven iota divided by twenty five plus sixteen हो जाएगा forty one, twenty two upon forty one minus seven upon forty one iota. ये बेटा आपके पास रिजल्ट हो जाएगा twenty two upon forty one minus seven upon forty one iota. इसके बाद चलते हैं, ये था थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। इसके बाद चलते हैं सेकंड पार्ट में। सेकंड पार्ट में क्या बोलता है, फाइंड ए कॉम्प्लेक्स नंबर। हमने वो complex number a plus iota b ले लिया, जिसको मल्टीप्लाई करें, किससे मल्टीप्लाई करें, टू प्लस फाइव आयोटा से, तो रिजल्ट आपके पास थ्री माइनस सेवन आयोटा आता है। तो इसका मतलब ए प्लस आइटा बी आपके पास क्या हुआ, three minus seven iota upon two plus five iota. और अब आप रैशनलाइज कर देंगे, टू माइनस फाइव आइटा से मल्टीप्लाई और टू माइनस फाइव आइटा से डिवाइड। अब बेटा नीचे तो a square minus b square का फॉर्मूला बन गया, यहाँ पर थ्री से करेंगे तो सिक्स माइनस फिफ्टीन आइटा, इससे करेंगे तो minus fourteen iota plus thirty five iota square. Iota square minus one होता है तो सिक्स माइनस थर्टी फाइव आपके पास माइनस ट्वेंटी नाइन और ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी नाइन आइटा और डिवाइडेड बाई बेटा ये भी प्लस का ट्वेंटी नाइन ही हो जाएगा, ठीक है। और जब अलग अलग करेंगे तो माइनस वन माइनस आयोटा, ये बेटा आपके पास रिजल्ट आ जाएगा थर्ड क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में। क्लियर है। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ में। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में यही कहा है कि आप ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में लिखिएगा। फोर्थ क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट देखिएगा, five plus two iota divided by minus one plus root three iota. आप इसको ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में लिखेंगे तो five plus two iota divided by minus one plus root three iota. Rationalise करेंगे तो minus one minus root three iota से मल्टीप्लाई और minus one minus root three iota से डिवाइड। न्यूमरेटर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो minus five minus five root three iota minus two iota minus two root three iota square divided by a plus b a minus b, तो a square minus b square three iota square हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसको जब सोल्व करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा minus five plus two root three क्लियर है? और इनको जब आप इकट्ठा करेंगे तो बेटा माइनस कॉमन ले सकते हैं और ये हो गया five root three plus two और बाहर आइटा कॉमन ले लेंगे और डिवाइडेड बाई आपके पास हो गया फोर। अब आप इसको अलग अलग कर सकते हैं, minus five plus two root three divided by four minus five root three plus two divided by four और इसके साथ क्या है आइटा। तो ये माइनस अगर आप यहाँ डालना तो बीच में प्लस हो जाएगी। ये था ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में आपने इसको लिखना था। इसका सेकंड पार्ट आपके पास है three plus root of minus one divided by two minus root of minus one, और ये हो जाएगा थ्री प्लस आयोटा, ये हो जाएगा टू माइनस आयोटा। और अब आप इसको रेशनलाइज कर देंगे, three plus iota upon two minus iota. Rationalise करेंगे तो टू प्लस आइटा से मल्टीप्लाई और टू प्लस आइटा से डिवाइड। न्यूमरेटर मल्टीप्लाई करेंगे तो six plus three iota plus two iota plus iota square divided by four minus iota square. ये आपके पास माइनस वन हो जाएगा तो ये हो जाएगा five plus five iota divided by ये भी तो फाइव हो जाएगा, और अब अलग अलग करेंगे तो वन प्लस आयोटा, यही बेटा आपके पास आंसर हो जाएगा। क्योंकि आपने रिजल्ट को जो कॉम्प्लेक्स नंबर है ना उसको ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में लिखना है, बस सीधी सी बात ये है। इसके बाद चलते हैं थर्ड पार्ट में। इसका जो थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट में क्या बोलता है, two plus three iota divided by three plus two iota. आप इसको जब रैशनलाइज करेंगे two plus three iota three plus two iota, बताया था जब भी डिनोमिनेटर में आइटा हो रैशनलाइज करें, थ्री माइनस टू आइटा इसको देखते हुए, मतलब इसका साइन चेंज कर दे, प्लस है तो माइनस और माइनस है तो plus, three minus two iota से multiply, three minus two iota से डिवाइड। यहाँ पे तो A square minus B square का फॉर्मूला बन गया। ऊपर जब मल्टीप्लाई करेंगे पहले टू से करें सिक्स माइनस फोर आइटा, इससे करें nine iota minus six iota square. अब इसको जब सोल्व करेंगे तो six plus five iota plus six हो जाएगा ये भी, और ये आपके पास हो जाएगा nine plus four, twelve by thirteen plus five by thirteen iota, ये रिजल्ट हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं फोर्थ पार्ट में। फोर्थ पार्ट में ये क्या बोल रहा है देखिए, Five plus nine iota divided by minus three plus four iota. जब आप इसको सोल्व करेंगे five plus nine iota divided by minus three plus four iota, denominator में आयोटा है इसलिए रैशनलाइज करेंगे minus three minus four iota से मल्टीप्लाई और इसी से डिवाइड। न्यूमरेटर को तो जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले तो फाइव से करें, minus fifteen minus twenty iota, इससे करेंगे तो माइनस ट्वेंटी सेवन आयोटा और minus thirty six iota square divided by, ये आपके पास फाइव से करेंगे तो दोनों टर्म नेगेटिव, इससे करेंगे तो भी दोनों नेगेटिव, ठीक है। अब ये करेंगे तो A square minus B square, अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो minus fifteen minus forty seven iota plus thirty six हो जाएगा ये, और divided by nine plus sixteen. अब माइनस फिफ्टीन प्लस थर्टी सिक्स तो आपके पास ये हो जाएगा twenty one minus forty seven iota divided by twenty five, तो ये आपके पास हो जाएगा twenty one upon twenty five minus forty seven upon twenty five iota. इसके बाद चलते हैं हम इसके फिफ्थ पार्ट में। देखिए ये था फोर्थ क्वेश्चन फोर्थ पार्ट। इसके बाद फिफ्थ पार्ट में चलते हैं बेटा। फिफ्थ पार्ट बिल्कुल सिंपल सा है, ध्यान दें। फिफ्थ पार्ट है one plus iota divided by one minus iota और इन दोनों की पावर फोर है, तो हमने फोर पावर को इकट्ठा लिख लिया। अब अंदर के अंदर रैशनलाइज कर दें, one plus iota one minus iota, one plus iota से मल्टीप्लाई वन प्लस आयोटा से divide, power four as it is है। ये आपके पास हो गया वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर, तो one plus iota plus iota plus iota square divided by one minus iota square, A square minus A B square, power four as it is है। अब सोल्व करेंगे, आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है और इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर हो जाएगा टू आयोटा और ये आपके पास हो जाएगा one plus one two, power four as it is है। हमने एक रिजल्ट यूज कर लिया कि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन। अब सोल्व करेंगे, टू से टू कट गया, iota raise to power four और iota raise to power four क्या होता है, वन। इसके बाद चलते हैं सिक्स्थ पार्ट में। सिक्स्थ पार्ट है वन प्लस आयोटा का whole square, one plus iota का whole square divided by three minus iota. पहले इसको जब सोल्व करेंगे तो A square plus B square plus two A B divided by three minus iota. Iota square की वैल्यू माइनस वन होती है तो ये two iota upon three minus iota हो गया। अब आप इसको रैशनलाइज करेंगे तो थ्री प्लस आयोटा से मल्टीप्लाई और थ्री प्लस आयोटा से डिवाइड। बेटा जब रैशनलाइज करते हैं तो डिनोमिनेटर में आयोटा के साथ देखें, प्लस है तो माइनस करते हुए और माइनस है तो प्लस करते हुए। अब न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से, यहाँ करेंगे तो six iota plus two iota square divided by a square minus b square. Six iota minus two ये हो जाएगा नाइन प्लस वन टेन हो जाएगा। Six iota minus two divided by ten, two common लेकर कैंसिल कर सकते हैं। Three iota minus one upon five, आप इसको लिख सकते हैं minus one upon five plus three upon five है आयोटा। इसके बाद चलते हैं हम इसके सेवन्थ पार्ट में। सेवन्थ पार्ट में ये बोलता है बेटा three plus four iota, three plus four iota raise to power minus one, यानी कि one upon three plus four iota हो जाएगा। पावर माइनस वन का मतलब रेसिप्रोकल हो जाएगा। और अब इसको सोल्व करेंगे तो थ्री माइनस फोर आयोटा से मल्टीप्लाई और थ्री माइनस फोर आयोटा से डिवाइड। ये तो आपके पास थ्री माइनस फोर आयोटा हो गया। यहाँ पर a plus b a minus b का फॉर्मूला लगाएंगे तो a square minus b square हो जाएगा। अब आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है तो ये हो जाएगा three minus four iota divided by nine plus sixteen, three upon twenty five minus four upon twenty five iota. इसके बाद चलते हैं हम एट्थ पार्ट में। एट्थ पार्ट आपके पास क्या आता है, two plus iota divided by one plus iota into one minus two iota. Two plus iota, पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे, वन से मल्टीप्लाई करो वन माइनस टू आयोटा, फिर आयोटा से करो plus iota minus two iota square. Two plus iota, यहाँ पर ये प्लस टू हो जाएगा, टू प्लस वन क्या हो गया थ्री माइनस आयोटा ये बनेगा। अब आप इसको रैशनलाइज करेंगे तो थ्री प्लस आयोटा से मल्टीप्लाई और थ्री प्लस आयोटा से डिवाइड। अब डिनोमिनेटर में तो बेटा आपके पास क्या हो जाएगा, a plus b into a minus b, तो नाइन माइनस आयोटा स्क्वायर, और यहाँ पर जब टू से करेंगे तो six plus two iota, six plus two iota, फिर आयोटा से करेंगे तो three iota plus iota square. अब सोल्व करेंगे तो आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है तो ये हो जाएगा फाइव प्लस फाइव आयोटा और डिवाइडेड बाई यहाँ पर आपके पास हो जाएगा टेन। तो आपके पास फाइव कॉमन ले सकते हैं, one plus iota by ten, इससे कैंसिल कर देंगे टू आ जाएगा, तो ये आपके पास हो गया one by two plus one by two iota, a plus iota b की फॉर्म होगी आपके पास। अब चलते हैं इसके नाइन्थ पार्ट में, ठीक है, देखिए ध्यान से, इस क्वेश्चन का बेटा लास्ट पार्ट है।
One upon one minus two iota plus three upon one plus iota into three plus four iota divided by two minus four iota. Solve करेंगे तो यहाँ से एलसीएम ले लें आप, एलसीएम आ जाएगा one minus two iota into one plus iota, इससे डिवाइड करेंगे वन प्लस आइटा प्लस इससे डिवाइड करेंगे one minus two iota, three से मल्टीप्लाई कर दें तो three minus six iota, LCM लिया गया और कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर आपके पास हो जाएगा बेटा three plus four iota divided by two minus four iota. Clear है? अब इसको जब आप सोल्व करेंगे तो आपके पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, one plus three four minus five iota divided by, इसको जब सोल्व करेंगे तो one plus iota minus two iota, तो माइनस का क्या हो जाएगा आयोटा, और माइनस टू आयोटा स्क्वायर तो प्लस टू, प्लस टू तो ये आपके पास थ्री हो जाएगा, और इन टू में three plus four iota divided by two minus four iota. Numerator को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर दें, ये आपके पास हो जाएगा twelve plus minus fifteen iota, three से हो गया, प्लस सिक्सटीन आइटा और minus twenty iota square divided by, ये आपके पास टू से करेंगे तो six minus two iota minus twelve iota minus minus हो जाएगा प्लस फोर आइटा स्क्वायर। अब सोल्व करेंगे तो आपके पास ये plus twenty thirty two plus iota divided by ये आपके पास हो जाएगा टू माइनस फोर्टीन आयोटा। अब आप इसको रैशनलाइज कर दें, रैशनलाइज करेंगे तो टू प्लस फोर्टीन आयोटा से मल्टीप्लाई और टू प्लस फोर्टीन आयोटा से डिवाइड। अब आप इसको बेटा सिंप्लीफाई कर लेना, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई, तो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा one by four plus nine by four iota. आप इसको सिंप्लीफाई खुद ब खुद कर लेना, ठीक है बेटा। ये आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। अब आगे के क्वेश्चंस बेटा हम आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाएंगे। Okay, thank you.